एंडॉइट सीखना अब हो गया है और भी आसान क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए नितने पाड़कास्ट और आपकी तमाम तर कुई रिसका रिपलाएं तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बच जाएए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए धेर सारी मालूमात Only on Android Blind Cafe एक या काव आशलाम अलेकूम एंड्रोइल ब्रैंड काफे के यूट्यूब चैनल पर मैं हूँ अब्दिल वहीर और एक और इंफॉर्मिटिव वीडियो नहीं आप्रों के पास दोस्तों आज की वीडियो सिर्फ कहने की हद तक इंफर्मेटिव नहीं है आज की वीडियो से ही मानव में आपके लिए इंफर्मेटिव होगी इसका अंजाजा आपको इस वीडियो के देखने के बाद होगा दोस्तों मौमला कुछ यू है कि आजकल हर दूसरा इनसान आपको ये शिकायत करता हुआ दिखाई देता है कि उसके पास मॉबाइल नेटवर्ट में सिगनल्स वीक हैं उसके पास मॉबाइल की कॉल रिसीव नहीं होती है या वो अपने दोस्तों को कॉल करना चाहता है तो कॉल हो नहीं पाती सम्टाइम पीच में ही कॉल जा है वो डिस्कनेक्ट हो जाती है बात अधुरी रह जाती है दोस्तों के एक गुस्टे से शकायत होती है कि यार आपका नेटवर्ट का में नहीं मिल पाता तो नेटवर्क के होने में सिगनल्स के वो कौन से लेवल्स हैं जिसके ओपर हमारी काल बेहतरीन तरिके से कनेक्ट हो सकती है और वो कौन से लेवल्स हैं जिसके हमारे सिगनल्स वीक हो जाते हैं और वो कौन से लेवल्स हैं जिसके हमारे सिगनल्स पूर कहलाते हैं और कहां पे जाके ये बैड हो जाते हैं ये बात किसी को भी मालूम नहीं होती है हम सिर्फ सिगनल्स या नेटवर्क का ही रोना हरत रोते हैं आज मैं आपको दो ऐसे तरिके बताऊंगा जिन से अब बाअसानी इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं किया आपके मुबायल में इतने सिगनल्स मौजूद हैं कि आप कॉल कर सकते हैं या नहीं कर सकते ये एक टेकनिकल इश्यू है लेकिन आज आपको एक असानी के साथ बताऊंगा इससे पहले कि मैं इस वीडियो में वो डिमांस्टरेशन करके दिखाऊं मैं सबसे पहले आपको बता दूँ कि हमें लेवल्स क्या चाहिए होते हैं और कहां तक हमरे लेवल्स रिक्वाइड होते हैं यहां पर हम एक टर्म इस्तमाल करेंगे डी बी एम डेसीबाल मिली वाट्स दोस्तो हमारे पास जो सिगनल्स हमें अपने बी डी एस यानके टावर से मिलते हैं वो बिलकुल मिली वाट्स में होते हैं बहुत लीक सिगनल होते हैं और हमारा मुबाइल इनको इम्प्लिफाई करता है लेहाज़ हमें अपने V provide us से जो सिगनल मिलते हैं जो भी सिगनल हम सेंड करते här और उनकी reading DBM में ही हमेशा होगी यह हमें कहां मिलते हैं कैसे चटक कर सकते हैं कि हमारे मॉबायल में कितने DBM सिगनला इस विएडऱ् मैं आई एन आपको मताता हूं सबसे पहले हम अपने मुबाइल की settings को open करेंगे तो मैंने settings का icon अपने desktop पे रखा हुआ तो मैं इसको swipe करते हुए तलाश करता हूँ settings में मैंने किया double tab और इसमें मैंने अब जाना है about phone तक swipe करते हुए about phone इसके अपर करेंगे double tab और हमने यहां पे swipe करते हुए एक feature तलाश करते हैं status का about search, edit, stat, legal, software information, view the legal information, status, view the sim card status, MA and other information status, status के पर हम चुभी double tab करेंगे status, navigate up button तो हम इसमें सबसे पहला option sim card status तो sim card status के पर हम आके हैं इसको हम इसके पर double tab करते हैं sim card status, navigate up button अगर आपके पास यहां पे एक से ज्यादा sim है लगी हुई हैं तो आपको दो network दिखाए जाएंगे और अगर आपके पास एक sim है तो एक ही network दिखाए जाएगा मेरे इस मुझूदा mobile में इस सबसे एक ही sim है लेहाजा मुझे वो एक ही network बताएगा sim card status, network, zone, enlist, six items तो मेरे पास एक ही network शो हो रहा है लेकिन मेरे लिए जो सबसे important चीज़ है वो है signal strength signal strength minus 88 dbm 52 asm अब यह देखें इस से मताया कि minus 88 dbm यह minus 88 dbm क्या चीज़ है अब यहाँ पर मैं इसकी वज़ाद करता चलूँ कि good signals इनको हम बहुत अच्छे excellent signals कहते हैं जो के call को receive करने के लिए और send के लिए हमें required होते हैं वो होते हैं minus 62 minus 80 अगर हमारे पास signals का level minus 60 से लेकर minus 80 के दिनम्यान में आ रहा है तो समझे लिए कि आपके पास signal बहुत strong बहुत अच्छे signals हैं और अगर आपके पास यह signals का level 80 से अबब हो जाए इनके 80 और 90 के बीच में रहे तो फिर आप समझे लिजिए कि आपके पास standard signals हैं काम चल सकता है लेकिन signals बहुत अच्छे नहीं हैं और अगर आपके signals 90 to 100 हो जाएं तो फिर आप इनको weak signal कह सकते हैं और 100 से 110 पे poor signal होंगे और 110 से उपर के जो signals होंगे वो bad signals के लाएंगे इस सकत मैं चुक कि अपने घर की दूसरी मनजिल में मौझूद हूँ फर्स्ट फ्लोर के उपर इसलिए मेरे पास minus 88, 89 नहीं कि बहुत अच्छे signals तो नहीं हैं लेकिन standard signals के लेवल में मेरे पास signals आ रहे हैं मेरी call continue रह सकती है disconnect नहीं होगी अगर मैं 100 तक के लेवल में चला जाओंगा तो मेरे पास signals weak हो जाएंगे मुझे आवाज कभी सही सुनाई देगी कभी सही सुनाई नहीं देगी अगर मैं 100 को cross कर जाता हूं तो फिर मेरे signals वीक हो जाएंगे और मुझे हो सकता है कि call disk connection को face करना पड़े यह जो तरिका कार मैंने आपको बताया है यह मैंने Samsung के उपर reply किया Samsung users settings settings में से about phone और about phone में से तलाश करेंगे status और status के पर जब डबल टाइप करेंगे तो network को network के नीचे इनको मिलेगा signal strength हो सकता है कि बास दोस्तों के mobile में यह settings ना हो और उनको दिक्कत पेश आए इस चीज़ को तलाश करने में तो अगर metrola users हैं हवावे के users हैं HTC set को यूज करने वाले जो लोग हैं वो एक code भी apply कर सकते हैं code कुछ यूँ है star hash four six three six hash star hash star code फिर दोहरा देता हूँ star hash star hash four six three six hash star hash star शुरू में आपने star hash लगाना है और आखर में hash star करना है और two time लगाना है यह code जूँ ही आप apply करेंगे तो आपके पास बिल्कुत same यही information शो हो जाएंगी जिसमें आपको signal strength लिखनी है बहुत सारी चीज़ने उसमें शो होगी लेकिन आपके लिए जो चीज़ दिल्चस्पी वाली होगी वो होगा signal strength तो यही levels आपने वहाँ पे चेक करने हैं अगर आपको यही levels वहाँ पे मिलते हैं तो आप बाहुभी अंदाजा लगा सकते हैं कि आप इस सब किस condition में आप call कर सकते हैं call receive कर सकते हैं या नहीं कर सकते तो बजाए ये कि तुक बंदी पे अंदाजा लगाया जाए कि हमारे पास signals हैं या नहीं ये एक technical parameters मैंने आपको बता दिये जिसके जिरिए आप अपने mobile को खुद से ही जान सकते हैं कि आप जिस जगाप इसक बैठे हैं वहाँ पे आपके पास signal levels क्या आ रहे हैं दोस्तों ये थी आज की एक मुक्तसर सी वीडियो जिसमें मैंने आपको कुछ बहुत जरूरी information प्रोवाइड की अमीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और जो दोस्त हमारे इस चैनल पे पहली दफ़ाए हैं उनके साथ हमारा रफ़ता बना रहे और बाकी द लिंक को blind community तक जितना फैला सकते हैं फैलाएं ताके सभी दोस्तों का फाइदा हो सके वीडियो दिखने का बहुत बहुत शुक्रिया कि मॉ्स कुट है च – कि मॉ्स का जितना जैंता बाकीthank crews if you झाल झाल